आपको बहुत सपना रह चुका है तो इसी घर में हमने कुछ खास बनाया है जो के है हमारा प्राइबेट होम थेटर तो इस वीडियो में मैं आपको हमारा प्राइबेट होम थेटर बताऊंगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज कमेंट मुझे करके बताइए कि हमारा होम थेटर आपको कैसा लगा और सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजेगा तो ये है हमारा प्राइबेट होम थेटर जिसमें आप देख सकते हैं आप प्रेक्लाइनर्स दिया है और ये है इंटेरियर किससी दिमें तो जो भी स्पीकर से वो इन वॉल है तो एक स्पीकर है लेफे में 1 Center, 2 Right, उसके बाद जो 2 Surround एक ये Right में , एक Left में और ये सारे Speaker से क्लिट्ष के और साथी में 2 JBL ATMOS भी है यहाँ पर आप उपर देख सकते ये 1 और ये 2 ये दो है JBL ATMOS और प्रोजेक्टर यूज किया है Epson तो ये सब के जो models है मैं description में दे दूंगा आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं इस प्रोजेक्टर में खास करके 3D भी चलता है और यहाँ पर हमने सब वूफर भी क्लिप्श का ही लगाया है उसके बाद आते हैं प्लेयर के पास प्लेयर हमने यूज किया है पायनीर का और साथ में एम्प्लिफायर है डिनन का तो इसका भी मॉडल नंबर में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा बाकि सारे फीचर्स आप वहाँ से चेक कर सकते हैं यहाँ पर आप टाटा स्काय का कनेक्शन भी दे सकते हैं हमने रेडियो भी कनेक kर लिया है और साथ में आप पेंड्राइब लगा सकते हैं हार्ट डिस्क लगा सकते हैं सीडी लगा सकते हैं और 55 कनेक्टिविटी भी है इसके बाद हमने एक पेंट्री परुवाइड की है अगर आप डूर लगाओगे तो आपको समझेगा नहीं कि यह साइड में पैंट्री है तो इसके पीछे एक छोटी सी पैंट्री हमने प्रोवाइड की है जहां पर ओवन या फ्रीज रख सकते हैं तो जब हम मुवीज देखेंगे तो हमें बार-बार नीचे नहीं जाना देखेंगा हम सब यह पर कर लेंगे और उसके बाद हमने यहां पर एक इंटर कॉम भी बिटाया है ताकि अगर उस जरूरत पड़े तो जैसे हमारा होम थेटर सेकेंड फ्लॉर पर है तो यहां से नीचे जाने की नौबत ना आए नहीं रखते हैं सो गाइस अभी बारी है वीडियो टेस्ट की तो मैं आपको बता हूंगा वीडियो कॉलिटी और ओडियो कॉलिटी आप देख लिजेगा ओडियो में ज्यादा देर के लिए नहीं लगा सकता क्योंकि आपको पताए कॉपीराट का प्रॉब्लम तो आप अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको मेरा हूं थेटर पसंद आया तो कमेंट करना मत भूलिएगा और जाते जाते कहूंगा बेल आइकोन को दबाना मत भूलिएगा अगर आप नए है तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी झाल झाल